हेलो, Rajasthani Rekha ki Rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम कोई रेसिपी नहीं बनाएँगे, आज हम एक हेयर ऑयल बनाएँगे। जिनके बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं या सफ़ेद हो गए हैं या बाल रूखे सूखे से हैं तो उनके लिए ये तेल बिल्कुल परफेक्ट है। आप इस तेल को यूज़ कीजिए, आपके बाल झड़ना बिल्कुल बंद हो जाएँगे और आपके बाल एकदम सिल्के सिल्के से हो जाएँगे। इसके लिए हम एक हेयर ऑयल बनाते हैं। ये मैंने चार छोटे छोटे प्याज लिए, इनको हमने रफली चॉप कर लिया है। बाद में हमें मिक्सी के जार में इनको पीसना है, तो आप रफली चॉप कर लीजिए। और ये मैंने आधा कटोरी लहसुन लिया है और एक कटोरी हमने लिए हैं करी पत्ते। आपको जितना भी तेल बनाना है आप उस हिसाब से सारी चीज़ें ले लीजिए। प्याज को मिक्सी के जार में डाल देंगे, करी पत्ता भी डाल देंगे और लहसुन भी डाल देंगे। इनको हमें दरदरा सा पीसना है, पानी इसमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। लहसुन और प्याज की वजह से करी पत्ते भी हमारे अच्छे से दरदरे से पिस के तैयार हो जाएँगे। ये देखिए, ऐसा पेस्ट हमें बना के तैयार करना है। अब हम एक लोहे की कढ़ाई लेंगे। इस तेल को बनाने के लिए हमें लोहे की कढ़ाई चाहिए। इसमें हम डालेंगे आधा कटोरी नारियल का तेल और साथ में एक कटोरी सरसों का तेल। अगर आप ये तेल गर्मियों में बना रहे हैं तो आप आधे कटोरी नारियल के तेल की जगह आप एक कटोरी नारियल का तेल यूज़ कीजिए। अभी सर्दियाँ हैं तो इसमें आधा कटोरी नारियल का तेल चलेगा। तेल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। ये देखिए तेल गर्म हो गया है। अब हमने जो प्याज, लहसुन और करी पत्ते पीस के रखे हैं वो इसमें डाल देंगे। ये सब कच्चे होते हैं तो इसमें बहुत सारे झाग बनेंगे, तो आप एक बार गैस की फ्लेम बंद कर दीजिए और उसके बाद इनको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। जब झाग हल्के से कम हो जाएँगे तो हम गैस की फ्लेम को फिर से ऑन करेंगे और मीडियम फ्लेम पे तेल को पकने देंगे। हमें इस तेल को तब तक पकाना है जब तक कि ये करी पत्ते, लहसुन और प्याज पूरी तरह से जल नहीं जाते। मतलब ये इनको पूरा काला होने तक पकाना है। ये देखिए, अभी लहसुन, प्याज और करी पत्ता बिल्कुल भी नहीं पका, इनका कलर ग्रीन है। गैस की फ्लेम हमें लो रखनी है, बीच-बीच में चलाते रहना है और ये लगभग 15 से 20 मिनट में तेल बनके तैयार हो जाएगा। ये देखिए, अब इसमें लहसुन, करी पत्ते जलने लगे हैं, तो अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, जैसे इसको मिक्स करते हैं इसमें फिर से झाग बन जाते हैं।
और इसे ठंडा होने देते हैं। जब ये ठंडा होगा तो ये लोहे की कढ़ाई की वजह से इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। ये देखिए, करी पत्ता, लहसुन, प्याज पूरी तरह से काले हो चुके हैं। अब हम इसे छान लेंगे। ये मैंने इसको एक घंटे तक ठंडा किया था। अब हमें एक कोई छलनी ले लेनी है और इसे छान लेना है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इस हेयर ऑयल को हमें यूज़ कैसे करना है। जिस दिन हमें बाल धोने हो उससे एक घंटा पहले बालों में हल्के हाथों से तेल की मालिश कर लेनी है अच्छे से और उसके बाद आप शैम्पू कर लीजिए। इस तेल को आप हफ्ते में दो दिन तक यूज़ कीजिए। आपको खुद पता चलेगा तीन से चार हफ्तों में कि आपके बाल झड़ना बिल्कुल बंद हो गए हैं और बाल एकदम सिल्की सिल्की स्मूथ हो गए हैं। ये देखिए, हमने पूरे तेल को छान लिया है और अब हम इसे एक कांच के बर्तन में भर के रख लेंगे। इस तेल में थोड़ी सी स्मेल तो आएगी लहसुन प्याज की। अगर आप ये स्मेल झेल सकते हैं तो आप इसे ओवरनाइट भी लगा के छोड़ सकते हैं। सुबह आप बालों को शैम्पू कर लीजिए, लेकिन इसे हफ्ते में दो दिन तक ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको खुद फ़र्क पता चलेगा। उम्मीद है आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।